Om Shanti. हम मनसा सेवा, मनोबल इस विषय में एकांत, एकांतवासी और एकाग्रता, एकाग्रता की कमी का कारण और निवारण। मतलब एकाग्रता हमारे जीवन में क्यों कम हो जाती है और उसका निवारण क्या है? उत्तर, एकाग्रता की कमी का कारण अगर क्यों क्या के क्वेश्चन भी हैं तो संकल्प शक्ति में एकाग्रता नहीं होती, तब तक एकाग्रता नहीं नहीं आएगा।
पक्का विश्वास नहीं है ना।
ये बाबा ने चौबीस मार्च उन्नीस सौ बयासी को कहा। जैसे शारीरिक रोग व कर्ज बुद्धि को एकाग्रचित नहीं करने देते। कोई भी शरीर की बीमारी हो जाए, दर्द इतना है, बार बार ध्यान उधर जाएगा, बाबा परमात्मा की याद तो नहीं रहेगी, कहीं बुद्धि एकाग्रचित नहीं हो सकेगी। ना चाहते हुए भी अपनी तरफ बार बार खींच लेता है। ऐसे ही ये मानसिक कर्ज का मर्ज है, कर्ज का मर्ज जो अनेक जन्मों के बने हुए पाप कर्मों का खाता। ये जो भी कर्ज हैं ये कोई अचानक तो नहीं आए हैं, क्योंकि एक कर्ज के साथ कितना हिसाब जुड़ जाता है। क्योंकि हम दुखी हुए, डॉक्टर के साथ हिसाब किताब बना, परिवार के साथ हिसाब किताब बना, हम व्यवहार कुशल नहीं बन पा रहे। मतलब एक बात एक है, कहीं से भी देखे तो उसका हिसाब किताब कितना चारों तरफ फैल जाता है। और ये एक जन्म में अभी नहीं बना, ये अनेक जन्मों के बने हुए पाप कर्मों का खाता है। मतलब एक लाइन में कितनी बात जो है ना समाई हुई है कि हमने कोई कर्म कब किया था, कोई कर्म कब किया था, कोई कर्म कब किया था। अब सारे कर्मों का हिसाब किताब इकट्ठा क्लियर हो रहा है। बुद्धि योग को एकाग्र नहीं करने देता, बल्कि विघ्न रूप बन जाता है। ये बाबा ने चार फरवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को समझाया। एकाग्रता की कमी का निवारण। एकाग्रता के लिए जैसे सुनाया था, एक तो व्यर्थ संकल्पों को शुद्ध संकल्पों में परिवर्तन करो। दूसरी बात, माया के आने वाले अनेक प्रकार के विघ्नों को अपनी ईश्वरीय लगन के आधार से सहज समाप्त करते कदम को आगे बढ़ाते चलो, कदम को आगे बढ़ाते चलो। ये बाबा ने इकतीस मई उन्नीस सौ सतहत्तर को समझाया। अच्छा, ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न है तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल टेलीग्राम करें। Nine six five zero six nine double two seven zero पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।